इस अद्बुद गतिविदी में सिर्फ एक कागस को जला कर आप एक गलास उठा सकते हैं आपको चाहिए केवल एक बार दर्शी गलास, थोड़ा पानी और एक गुबारा सबसे पहले ऐसा गलास दीजिए जो इतना मोटा हो कि वह जलते हुए कागस का सामना कर सके जैसे बोरो सिल्गा गलास, तो सबसे पहले हम गलास में कागस जलाते हैं यह काम आप किसी बड़े की निक्राणी में ही करिए जब कागस पूरी तरह जल जाएं, तो एक गुबारा फलाईए फानी में डुबा कर गलास के उपर रखतीजिए थोड़ा रखिए और देखिए क्या होता है, आप देखेंगे कि गुबारा गलास के अंदर खिच गया है और अब अगर आप गुबारा उठाएंगे, तो गलास भी साथ में उठ जाएगा हमने गुबारे पर कोई गोन नहीं लगाया है, बस ऐसा होता है कि गिले गुबारे के कारण गुबारा और गलास द्रड़ता से सील बंद हो जाते हैं ये क्या हो रहा है, गुबारा गलास को कैसे उठा पा रहा है जब हमने गलास में कागत जलाया, तो उसके अंदर की हवा गरम हो गई, तापमान बढ़ गया फिर हमने गलास को गुबारे से ढग दिया, और बाद में जब तापमान घटा, तो अंदर की गैस का वॉल्यूम भी घट गया और उसने गुबारे को भी अपने साथ अंदर खीच लिया, क्योंकि हमने गुबारे को पानी से भिगो दिया था, इसलिए उसकी और गलास की सील मजबूत थी, और गुबारा गलास को उठा सका यह सच नहीं है कि गलास का वॉल्यूम ऑक्सीजन के खत्म होने के कारण कम होता है, वास्तव में ऑक्सीजन के जलने से जितनी ऑक्सीजन खत्म होती है, उससे दोगनी गैस बन जाती है, तो चलाईए और उठाईए, एक छोटे से कमजोर गुबारे से आप कही अधिक भारी गलास उठा सकते हैं, मज़ा कीजिए।